नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। जैसा कि आज का मार्केट हमने देखा कि हमको मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी भी देखने को मिली और हमको गिरावट भी देखने को मिली कल। लेकिन मैंने अपने वीडियो में आप लोगों से कहा था कि मार्केट में तेज़ी हमको देखने को मिलेगी, मार्केट अपसाइड जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, वैसा ही हुआ, लेकिन बाद में जो है डाउन का योग भी बना। तो जैसा कि कल स्वाति नक्षत्र का प्रभाव रहता है, इसके प्रभाव से मार्केट में किसी भी तरह के मूवमेंट एकदम से हमको देखने को मिलते हैं, तो वह बात भी सही और सटीक निकली। अब हम देखेंगे कि जो है आपका सोमवार का मार्केट क्या काम करेगा। जैसा कि आज जो मैंने लेवल्स निकाले थे, Nifty के लिए निकाला था बाईस हज़ार सौ तक का मेरा लेवल जो निकला था, तो आपका Nifty जो है बाईस हज़ार एक सौ छब्बीस तक आपके जो गया और इसके साथ जो है इक्कीस हज़ार जो है आठ सौ बासठ मैंने डाउन निकाला था, तो इक्कीस हज़ार आठ सौ पाँच तक गया। यानी कि जो भी ले, लेवल निकाले गए थे मार्केट ने पूरे लेवल पार किया। आगे हम देखते हैं Bank Nifty के लिए भी छियालीस हज़ार आठ सौ अंठावन निकाला था, इसी के आसपास आपका मार्केट रहा और इसके साथ डाउन के लिए छियालीस हज़ार तीन सौ चालीस तक निकाला था, तो इससे भी नीचे आपका मार्केट हमको देखने को मिला था। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आज गोल्ड सिल्वर के लिए डाउन के योग जो हैं बतलाए गए थे, तो यहाँ पर भी हमें कुछ डाउन देखने को मिला और अच्छा ही डाउन देखने को मिला गोल्ड सिल्वर में। आज गोल्ड जो है पाँच सौ के इससे भी जो है मैंने बासठ हज़ार पाँच सौ अस्सी निकाला था, इससे भी ज़्यादा डाउन जाकर जो है आपका बासठ हज़ार तीन सौ बयासी तक ये डाउन पे गया। तो इस प्रकार से एक astrology के बेस पे जो गणना निकाली जाती है कि किस ग्रह का क्या प्रभाव कहाँ पे पड़ सकता है और उसी का उसी के प्रभाव के द्वारा एक अनुमान लगाया जाता है कि आज इस दिन यह स्थितियाँ बन सकती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यह केवल astrology की गणना के आधार पर ही निकाला जा सकता है और जो कि सही और बड़ा सटीक होता है। अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट में क्या स्थिति बनने वाली है, क्या ऐसे ही तेज़ी के योग बनेंगे या फिर मंदी के योग बनेंगे, यह तो हम आगे जानेंगे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए और इसके साथ आप हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली है, हस्तरेखा रत्न वास्तु के भी कार्य करवा सकते हैं और Nifty Bank Nifty का प्रेडिक्शन आप प्राप्त कर सकते हैं। तो जो कार्यालय का नंबर दिया रहता है इसी पे आप संपर्क करके ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो जी हाँ दोस्तों, जो नंबर दिया रहता है इसी पे आप संपर्क कर सकते हैं और ज्वाइन भी हो सकते हैं। तो जो जैसे रिपोर्टें निकाली जाती हैं तो वह भी बड़ी सही सटीक होती हैं और जिससे कि हमको एक अनुमान समझने में मदद मिल जाती है कि मार्केट की दिशा क्या बन सकती है। क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना है कि लॉस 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 होता है लोगों को मार्केट में काम करने से, और सेबी की भी जो है जो न्यूज़ रहती है वह भी यही बतलाती है कि सौ में से दस लोगों को लाभ होता है। तो जी हाँ दोस्तों, यह कठिन काम है, लेकिन जब तक यह आपको समझ में नहीं आता तब तक <clears throat> यह आपके लिए कठिन है, और जिस दिन यह आपको समझ में आ जाता है उस दिन से आपके लिए सरल हो जाता है। तो इसको समझना, कार्य करना, अनुभव करना, ज्ञान करना, उसके बाद ही मार्केट में जो है <clears throat> कदम रखना चाहिए और पहले छोटे अमाउंट लगाकर ही जो है आपको काम सीखना चाहिए पहले मार्केट का, उसके बाद करना चाहिए। क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो बड़ा, बहुत बड़ा बड़ा नुकसान करके बैठते हैं, लेकिन यह समझ में नहीं आता कि नुकसान का अपने कैपिटल का भी व्यक्ति को मार्केट में काम करते वक्त ध्यान रखना चाहिए कि उसका कैपिटल क्या है, क्योंकि हर चीज़ का एक दायरा एक निश्चित रहता है कि किस में आपको काम करना है। तो यह बात भी आप अपने दिमाग में अवश्य बैठावें और एक कैपिटल बनावें कि इससे ज़्यादा आपको काम नहीं करना है, तो भी आप जो है सफल हो सकते हैं। और जो अमाउंट आपका जाता है उसको ऐसे व्यर्थ ना खोने दें, बहुत ही सोच विचार के समझ के ही मार्केट में काम करें, क्योंकि मार्केट हमारा ना आपका किसी का नहीं होता है और यह <clears throat> अपने हिसाब से ही चलता है। लेकिन हम एक कोशिश करते हैं, क्योंकि जो जो ज्योतिष विद्या है यह ग्रह नक्षत्र इनका प्रभाव पूरे संसार पर रहता है, चाहे कोई व्यक्ति माने या ना माने। और तेज़ी मंदी के लिए बड़े-बड़े शास्त्र बनाए गए हैं, बड़े-बड़े शास्त्र लिखे गए हैं जो कि ऋषि मुनियों ने पहले ही बना कर रखे थे। उसी के आधार पे, उसी की गणना का अनुसरण करते हुए मैं आप लोगों को जो है जानकारियाँ देती हूँ और वह भी बड़ी सटीक और सही साबित होती हैं, क्योंकि भगवान तो मैं भी नहीं हूँ और काम ही करती हूँ, इससे बहुत सारे लोगों का भला होता है। कुछ लोगों का कहना भी है कि आप आ, कम फीस रखें, अपनी कोई एक ऐसा अमाउंट रखें ताकि हम आपकी स्वर्गीय जो है आपकी सर्विस को ज्वाइन कर सकते हैं। एक आध सप्ताह का जो है आप कम फीस रख कर के जो है आप हमें बतलावें और <clears throat> आपकी हम सर्विस देखना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों के ऐसे मैसेज हैं मेरे पास, तो जो लोग भी यदि इस प्रस्ताव को स्वीकार करते हैं तो अगले सप्ताह यदि जो लोग भी जुड़ना चाहेंगे तो कम से कम फीस जो आप लोग कहेंगे उसमें सभी को एक सप्ताह का जो है टेलर दिया जाएगा कि भाई उसमें क्या स्थिति जो है ग्रह स्थिति के अनुसार बनती है, तो वह भी आप देख सकते हैं और मार्केट के अनुसार आप उस चीज़ को समझ सकते हैं कि आखिर क्या होता है और क्या नहीं होता है। तो जी हाँ दोस्तों, एक छोटा सा प्रयास है और बहुत से लोग चैनल से जुड़े हुए हैं। तो अब हम आगे देखेंगे तो जो भी अमाउंट आप एक वीक का रखना चाहेंगे <clears throat> उसमें आपको Nifty, Bank Nifty का दोनों का पाँच दिन का जो है आपको प्रिडिक्शन दिया जाएगा और वह फीस आपको हमारे दिए हुए नंबर पे जो है आपको जमा करनी पड़ेगी। तो मैं आप लोगों को एक सप्ताह का जो है ज्वाइन होकर के जो नंबर है उस पर आप ज्वाइन हो जाइएगा और सभी लोगों को जो है मैसेज दिया जाएगा कि क्या क्या स्थितियाँ मार्केट की एक सप्ताह में बन सकती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम आगे देखेंगे कि आखिर सोमवार का मार्केट कैसा रहने वाला है। <clears throat> तो सबसे पहले तो हम ग्रह स्थितियाँ देखेंगे कि क्या बनने वाली हैं। तो जी हाँ दोस्तों, पाँच पाँच फरवरी 2024 सोमवार का दिन रहेगा और अनुराध ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रभाव रहेगा, वृश्चिक राशि का प्रभाव रहेगा और इस दिन दोस्तों मकर राशि में मंगल का प्रवेश होने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, रात्रि में नौ बजकर तैंतालीस मिनट से मंगल जो है मकर राशि में प्रवेश करेंगे। तो जब जब भी मैं आप लोगों को कहती हूँ कि ग्रहों का प्रवेश होने वाला है, आप स्वयं भी देखते हैं उसी दिन मार्केट में हमको ज़बरदस्त मूवमेंट देखने को मिलता है, चाहे वह अप अपसाइड हो या फिर डाउन साइड जाए। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रहों का प्रभाव ज़बरदस्त पड़ता है। और अब हम आगे देखेंगे कि क्या आपका सबसे पहले राशिफल रहता है, क्योंकि हम ज्योतिष के आधार पर ही आप लोगों को जानकारी देते हैं। अब हम देखेंगे कि मेष राशि वालों के लिए सोमवार के दिन क्या स्थिति बन रही है। तो सोमवार के दिन यदि मेष राशि की ग्रह स्थिति देखी जा रही है तो मेष राशि वालों के लिए कुछ मिश्रित योग है लाभ हानि के। तो यदि आपको एक बार लाभ हो जाता है तो आप मार्केट से बाहर हो सकते हैं। दूसरा हम देखते हैं वृषभ राशि वालों के लिए यदि हम देख रहे हैं तो लाभ का योग बन रहा है, काम करके आप लाभ ले सकते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए पूर्ण हानि का योग बन रहा है, काम ना करें तो बेहतर रहेगा। कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है, काम करके आप लाभ ले सकते हैं। सिंह राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग है, आप भी काम करके लाभ ले सकते हैं। कन्या राशि वालों के लिए हाँ लाभ का योग बन रहा है, काम करके लाभ ले सकते हैं। इसके साथ आती है आपकी तुला राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है, आप भी काम करके लाभ ले सकते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए हानि उठानी पड़ सकती है, सावधानी पूर्वक कार्य करें। धनु राशि वालों के लिए भी हानि का योग बन रहा है। मकर राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बन रहा है और कुंभ राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है। मीन राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ है। तो जी हाँ दोस्तों, यह राशिफल 80 परसेंट सही निकलता है और अधिक सूक्ष्म प्रेडिक्शन आपको अपनी जन्म पत्रिका से करवाना चाहिए। तो यह राशिफल आप अपनी जन्म नाम की राशि, चालू नाम की राशि से देख सकते हैं। और अब हम देखेंगे कि आपका मार्केट सोमवार का कैसा रहने वाला है। तो जी हाँ दोस्तों, सोमवार के यदि मार्केट की जो गणना निकाली गई है और बीच में मैंने जो एक चार्ट भी बनाकर आपको एक दो बार दिया था, उस चार्ट को भी आप लोगों ने बहुत पसंद किया था और उसको बनाने में समय लगता है। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम आगे देखेंगे और बहुत से लोगों का कहना है कि वह चार्ट भी आप प्रदान करें, तो यह पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट में क्या स्थिति बन रही है। यदि हम ग्रह स्थिति देख रहे हैं तो इस दिन जो है मकर मीन लग्न की कुंडली बन रही है और मीन लग्न में यानी कि राहु नेपच्यून का योग बना हुआ है, केतु सप्तम स्थान पे हैं, मंगल शुक्र केंद्र में पड़ रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में और चंद्रमा वृश्चिक राशि में है, वृश्चिक यानी नीच राशि में है, ज्येष्ठ नक्षत्र होता है बुध का। तो जी हाँ दोस्तों, इन सब स्थितियों और इनकी जो है स्थिति युति और अंश देखते हुए यदि हम जानकारी देते हैं तो निश्चित ही इस दिन भी जो है मार्केट में कुछ डाउन के बाद हो सकता है कुछ हमको सुधार देखने को मिलेगा, यानी कि एक आध बार हमको ज़रूर तेज़ी देखने को यहाँ पर की जो है अनुमान रहेंगे। तो यहाँ पर बाकी यदि कुछ ट्रेंड देखा जाए तो डाउन ही समझ में आता है, लेकिन क्योंकि मार्केट कभी भी एक दिशा में नहीं चलता है और मार्केट में काम करते वक्त हमें जहाँ पर जैसा प्रॉफिट हो वहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि मार्केट में बैठे रहने पर बहुत समय तक एक ही ट्रेड करने पर बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। तो यह भी आप थोड़ी सी सावधानी अपने जो आप कार्य करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, उसमें आप ध्यान रख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, और यदि हम एक अनुमान देखते हैं कि मार्केट में जो है क्या कितने परसेंट काम के योग बन सकते हैं, तो यदि Nifty में देखा जाएगा तो जो है आपका लगभग साठ साठ सत्तर पॉइंट से लेकर के जो है आपके एक सौ अस्सी नब्बे पॉइंट के बीच में कार्य योग देखा जा सकता है। और इसके साथ यदि हम Bank Nifty की बात करेंगे तो ये Bank Nifty में भी जो है लगभग एक सौ नब्बे पॉइंट से लेकर के चार सौ, साढ़े चार सौ पॉइंट के बीच में कार्य योग देखा जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, यह एक अनुमान था जो मैंने आपको astrology की ग्रह गणना के आधार पर निकाल के बताया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। और इसके साथ आपको गोल्ड सिल्वर का जो आगे वीडियो मैं बना रही हूँ वह भी देखना ना भूलें। धन्यवाद।